हेलो एवरीवन, मैं हूं Smita और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही beautiful party wear baby frock की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करने वाली हूं, जिसे मैंने five to six year girls के लिए बनाया है और इसे बनाना बहुत ही ईजी है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और हाँ, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैंने कौन कौन सा फैब्रिक लिया है। ये मैंने सॉटन का फैब्रिक लिया है और ये मैंने टू मीटर लिया है। इसके बाद ये मैंने कॉटन का फैब्रिक लिया है, ये भी मैंने टू मीटर ही लिया है। और ये एम्ब्रॉयडर्ड नेट है और इसे भी मैंने टू मीटर ही लिया है। और इसके साथ ही मैंने ये हाफ मीटर प्लेन नेट लिया है जो कि सेम कलर का है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हम अपने स्कर्ट पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये जो हमारा नेट का फैब्रिक है उसे मैंने इस तरीके से फोल्ड करके, डबल फोल्ड करके बिछा लिया है। इसे मैंने फोर फोल्ड नहीं किया है क्योंकि एक जो सेमी सर्कल है वो मैं इस तरफ से निकालूंगी और दूसरा दूसरी तरफ से निकालूंगी, क्योंकि ये फैब्रिक कम है। अगर आपके पास भी इसी तरीके से फैब्रिक कम हो रहा हो तो आप इस तरीके से कटिंग कीजिए। अब यहाँ पे मैं वेस्ट की मार्किंग करूँगी, तो उसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है उसे 6.28 से डिवाइड कर लीजिए। यहाँ मेरे केस में 22 इंच है और उसे मैंने 6.28 से डिवाइड किया है तो 3.5 इंच आएगा। तो इस तरीके से जैसे मैं वीडियो में मार्क कर रही हूँ, आप भी मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रख करके 3.5 इंच 3.5 इंच पे पूरे में मार्क करके कर्व लाइन ड्रॉ कर लीजिए। अब ये जहाँ से हमने अपनी वेस्ट की मार्किंग की है वहाँ से हम अपनी लेंथ की मार्किंग करेंगे। तो मेरी जो तैयार लेंथ है वो 21 इंच है और एक इंच और मैंने इसमें ऐड किया हुआ है, तो ये मैं 22 इंच पे मार्क कर लूँगी। और ये जो मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड किया हुआ है वो आपको ये जो हमने यहाँ पे वेस्ट का मेज़रमेंट लिया है प्लस लेंथ, इतना फैब्रिक ही फोल्ड करना है। ये देखिए यहाँ से मैंने ये 26 इंच फैब्रिक ही फोल्ड किया है क्योंकि मैं दोनों पीस को अलग अलग कट कर रही हूँ, फैब्रिक हमारा कम है। तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। जितना भी आपका लेंथ है प्लस उसमें जो हमने ऊपर ये वेस्ट के लिए मार्किंग की है वो उतना फैब्रिक आप पहले फोल्ड कर लीजिए। इसके बाद यहाँ मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे ही रखते हुए पूरे में मैं 26 26 इंच पे मार्क कर लूँगी और सारे मार्क को मिला करके कर्व लाइन ड्रॉ कर लूँगी। अब ये जो हमने लेंथ की मार्किंग की है उसे हम कट कर लेंगे। वेस्ट की मार्किंग को अभी हम नहीं कट करेंगे, पहले हम लेंथ की मार्किंग को कट करेंगे। तो ये मैंने इसे कट कर लिया है। अब इसको ही रख करके हम सेम इसी तरीके से एक और पीस कट कर लेंगे। तो ये पहले मैं कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने एक वाले को रख करके दूसरा ही सेमी सर्कल कट कर लिया है। अब ये मैंने दोनों जो मैंने सेमी सर्कल कट किया था उसे बीच से फोल्ड करके रखा हुआ है। ये देखिए दोनों पीस है और यहाँ पे जो हमने वेस्ट की मार्किंग की थी उसे भी कट कर लिया है। और ये जो हमारा मेन फैब्रिक था उसकी कटिंग हो गई है। ये देखिए, ये दोनों पीस एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से वेस्ट लाइन से आ जाएगा।
इसके बाद ये जो हमारा नेट वाला फैब्रिक है उसको ही रख करके हमने अपने साटन वाले फैब्रिक को भी कट कर लिया है और इसकी लेंथ मैंने इससे टू इंच कम रखी है। और ये जो हमारा साटन वाला फैब्रिक है इसका भी मैंने दो पीस कट कर किया है, दो सेमी सर्कल मैंने कट किए हैं, ये देखिए। और अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो इसके लिए मैंने ये एक पीस लिया है और इसकी सीधी साइड को मैंने ऊपर की तरफ रखा है। अब इसके ऊपर हम अपने दूसरे वाले पीस को रखेंगे और इसकी उल्टी साइड ऊपर की तरफ रखेंगे, मतलब दोनों पीस की जो सीधी साइड है अंदर की तरफ है। और अब यहाँ पे हम इसकी साइड की स्टिचिंग करेंगे, तो इसको बिल्कुल बराबर से करके इसको साइड से हम स्टिच कर लेंगे। दूसरी तरफ भी सेम हमें इसी तरीके से करना है, यहाँ पे स्टिच कर लेना है। इसके बाद नीचे की तरफ इसके रॉ एजेस को हेम करने के लिए या तो आप पिको कर लीजिए या फिर इस तरीके से इसको डबल फोल्ड करके इसके ऊपर स्टिच कर लीजिए। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। इसके बाद सेम इसी तरीके से जो ये हमारा नेट का फैब्रिक है उसे भी हम स्टिच करेंगे। दोनों पीस को एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और दोनों पीस की सीधी साइड अंदर की तरफ एक दूसरे को फेस करते हुए होनी चाहिए। और यहाँ से इसको बिल्कुल बराबर से करके हम स्टिच कर लेंगे। दूसरी तरफ भी सेम इसी तरीके से करेंगे, एक दूसरे के ऊपर रख के बिल्कुल बराबर करके हम इसे यहाँ से स्टिच कर लेंगे। और नीचे की तरफ हम इसमें भी या तो पीको कर लेंगे या फिर इसे भी इस तरीके से डबल फोल्ड करके इसे भी स्टिच कर लेंगे। तो पहले मैं ये कर लेती हूँ। इसके बाद हम अपने लाइनिंग की फैब्रिक को कट करेंगे। तो उसके लिए मैंने इसे इस तरीके से डबल फोल्ड करके बिछा लिया है और अब हम इसका कोन बनाएंगे क्योंकि इसकी कटिंग हम अम्ब्रेला में करने वाले हैं। अब यहाँ पे हम अपनी वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो उसके लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है उसे फोर से पहले डिवाइड कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं 5.5 इंच पे पहले एक रफ मार्क कर लूँगी। इसके बाद मेजरिंग टेप को हम इस तरीके से कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे कि ये जो हमने 5.5 इंच पे मार्क किया है वो कहाँ आ रहा है। तो ये 7.5 इंच पे आ रहा है। अब पूरे में मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे ही रखते हुए हम पूरे में 7.5 7.5 इंच पे इस तरीके से जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ मार्क कर लेंगे और सारे मार्क को मिला लेंगे। ये हमारे वेस्ट की मार्किंग हो जाएगी। इसके बाद ये जो हमने वेस्ट की मार्किंग की है वहाँ से हम अपने लेंथ की मार्किंग करेंगे और इसकी लेंथ हमारे जो मेन फैब्रिक की लेंथ है उससे टू इंच कम रखेंगे। तो ये मैं ट्वेंटी इंच पे मार्क करूँगी। इसके बाद मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे रखेंगे और देखेंगे कि ये ट्वेंटी इंच कहाँ आ रहा है। तो ये twenty seven point five inch पे आएगा और पूरे में हम twenty seven point five inch पे मार्क कर लेंगे मेजरिंग टेप को कॉर्नर पे ही रखते हुए। तो ये हमारी मार्किंग हो गई है और अब हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ से हम इसकी लेंथ की कटिंग कर लेंगे और ऊपर से हम वेस्ट की कटिंग कर लेंगे। इसके बाद ये जो लाइनिंग का बचा हुआ फैब्रिक है इसी से हम अपर पार्ट की कटिंग करेंगे। तो ये मैंने लाइनिंग की फैब्रिक को टू फोल्ड करके बिछा लिया है और एक और बार फोल्ड करके इसे पहले फोर फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद ये यहाँ से जो कपड़ा छोटा बड़ा है उसे बराबर करने के लिए हम स्केल से एक सीधी लाइन मार्क कर लेंगे।
अब यहाँ से हम अपने शोल्डर की मार्किंग करेंगे तो उसके लिए जितना भी आपका शोल्डर का मेज़रमेंट है उसे हाफ कर लीजिए। मेरे केस में फाइव इंच है और यहाँ से अब हम आर्म होल का निशान लगाएंगे तो वो भी फाइव इंच है। अब दोनों पॉइंट्स को मिला करके मैं एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी। आप अपने मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग करिएगा।
अब यहाँ पे हम अपने चेस्ट की मार्किंग करेंगे तो उसके लिए जितना भी आपका चेस्ट का मेज़रमेंट है उसे फोर से डिवाइड कर लीजिए। यहाँ मेरे केस में ट्वेंटी सिक्स इंच है तो फोर से डिवाइड करने पे सिक्स पॉइंट फाइव इंच आएगा। तो मैं सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे मार्क करके स्केल से यहाँ पे एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी। इसके बाद ऊपर से हम लेंथ की मार्किंग करेंगे तो मेरी तैयार लेंथ है इलेवन इंच और एक इंच और प्लस करके सिलाई मार्जिन के लिए मैं यहाँ पे ट्वेल्व इंच पे मार्क कर लूँगी। अब यहाँ पे हम करेंगे वेस्ट की मार्किंग। तो वेस्ट की मार्किंग करने के लिए जितना भी आपका वेस्ट का मेज़रमेंट है उसे फोर से डिवाइड कर लीजिए। यहाँ पे मैं फाइव पॉइंट फाइव इंच पे मार्क कर रही हूँ और यहाँ से भी एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लूँगी। अब ये ऊपर जो हमने चेस्ट की मार्किंग की थी वहाँ से नीचे जो हमने वेस्ट की मार्किंग की है उसे इस तरीके से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके मिला लेंगे और यहाँ पे अब हम अपने आर्म होल का शेप ड्रॉ करेंगे। इसके बाद इसमें हम एक से डेढ़ इंच की अपनी सिलाई मार्जिन ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पे हम नेक की मार्किंग करेंगे तो इसकी जो चौड़ाई है वो मैं 2.5 इंच ले रही हूँ और इसकी गहराई मैं 3 इंच ले रही हूँ और इन दोनों मार्क को मिलाकर के एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ से मैं इसे एक बॉक्स बना लूँगी और इसमें जो हमारा नेक का शेप है उसे ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे मैं फ्रंट के आर्म होल का शेप ड्रॉ कर लूँगी थोड़ा सा अंदर की तरफ से, क्योंकि ये छोटी बच्ची का है तो यहाँ बहुत गहरा कट नहीं करना है। तो ये हमारी मार्किंग कंप्लीट हो गई है और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो ये मैंने इसे कट कर लिया है और इसमें से एक पीस को हम अलग कर देंगे और ये जो फ्रंट का पीस है इसे फिर से फोल्ड करके रखेंगे और ये जो हमने फ्रंट के आर्म होल का शेप ड्रॉ किया है उसे कट कर लेंगे। इसके बाद हम बैक का पीस लेंगे और उसे सेंटर से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे 2.5 इंच पे हम एक मार्क करेंगे हुक और आइज़ लगाने के लिए।
तो ये हमने लाइनिंग की फैब्रिक में अपर पार्ट की कटिंग कर ली है। अब इसको ही रख करके सॉटन और जो हमारा प्लेन नेट है उसे भी कट कर लेंगे। तो ये यहाँ पे मैंने लाइनिंग की फैब्रिक को ही रख करके अपने सॉटन के फैब्रिक को और ये नेट के फैब्रिक को कट कर लिया है और दोनों को पिन के हेल्प से पहले सिक्योर कर लिया था मैंने कट करने से पहले, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्लिप करता है। और ये जो सॉटन का फैब्रिक है उसकी उल्टी साइड मेरी तरफ है, ऊपर की तरफ है और सीधी साइड नेट की तरफ है। और दूसरा वाला पीस भी मैंने सेम इसी तरीके से ये तैयार कर लिया है। अब इसमें से मैंने ये फ्रंट पीस को लिया है और इसको मैंने सीधी तरफ से ऊपर की तरफ रखा है। सबसे ऊपर नेट है, उसके नीचे सॉटन का फैब्रिक है और दोनों की सीधी साइड ऊपर की तरफ है। और इसके ऊपर हम ये लाइनिंग का फैब्रिक रखेंगे और इसके आर्म होल पे और नेक पे हमें स्टिच कर लेना है। दोनों पीस में हमें इसी तरीके से करना है।
तो ये मैंने आर्म होल पे और नेक पे स्टिच कर लिया है। अब यहीं पे हम छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे। कट्स लगाते समय हमें ध्यान रखना है कि हमारी स्टिचिंग नहीं कटनी चाहिए। तो मैं पूरे में इसी तरीके से कट्स लगा लूँगी।
अब इसको
इसको हम यहाँ से टर्न कर लेंगे। ये लाइनिंग की फैब्रिक को मैंने अलग किया है। नेट का फैब्रिक और सॉटन का फैब्रिक एक तरफ है और इस तरीके से हम इसको सीधी साइड पे टर्न कर लेंगे और अच्छे से इसे बराबर से करके प्रेस कर लेंगे। और ये मैंने बैक के पीस में भी सेम इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। लाइनिंग की फैब्रिक में जो हमने कट लगाया था यहाँ पे, इसके किनारे किनारे भी मैंने स्टिच किया है। और मेन फैब्रिक मैंने पहले नहीं कट किया था, अब कट कर रही हूँ स्टिच करने के बाद। अब इसमें भी हम छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे जैसे हमने अपने फ्रंट पीस में लगाया था। और इसको भी फ्रंट पीस की तरह टर्न करके इसे भी बिल्कुल बराबर से करके इसके ऊपर भी हम प्रेस कर लेंगे। तो ये मैंने फ्रंट और बैक दोनों पीस तैयार कर लिया है। अब इन दोनों का शोल्डर अटैच करना है। तो दोनों की सीधी साइड को मैंने ऊपर की तरफ रखा है और ये जो लाइनिंग की फैब्रिक के बीच में शोल्डर के पास जगह है वहाँ पे हम अपनी उंगली को इस तरीके से निकाल के दूसरे वाले पीस को इसके अंदर डाल लेंगे। जैसे मैं video में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से आपको करना है इस तरीके से। और अब हम इसको इसके ऊपर टर्न कर लेंगे और यहाँ से दोनों शोल्डर को बिल्कुल बराबर कर लेना है हमें, जैसे मैं video में कर रही हूँ सेम उसी तरीके से दोनों शोल्डर को बिल्कुल अपनी उंगलियों की हेल्प से आप पहले बराबर कर लीजिए। और अब हम इसके ऊपर स्टिच करेंगे। दोनों तरफ हमें इसी तरीके से करना है शोल्डर पे, यहाँ पे हमें स्टिच करना है। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने दोनों तरफ शोल्डर पे इसके स्टिच कर लिया है और अब हम इसे सीधा करेंगे। तो दोनों नेट के फैब्रिक को इस तरीके से पकड़ के सिर्फ हमें इस तरीके से खींचना है और ये हमारा शोल्डर बहुत ही ईजिली और बहुत ही सफाई से ये अटैच हो गया है। इसके बाद इसके आर्म होल पे और नेक पे हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये मैंने इसके नेक पे और आर्म होल पे टॉप स्टिच लगा लिया है। इसके बाद इसके फ्रंट में हमें पैटर्न बनाना है। तो उसके लिए मैंने ये एम्ब्रॉयडर्ड हमारा जो नेट था उसे लिया है और इसकी एक लंबी सी पट्टी कट की है जिसकी लंबाई मैंने 42 इंच रखी है। आप अपने हिसाब से इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये बिल्कुल दुपट्टे की तरह आएगा जैसे दुपट्टे को हम लेते हैं। तो ये मैंने 42 इंच लंबी पट्टी कट की है। अभी मैंने फ्रंट का पीस लिया है और इसके ऊपर मैं ये नेट का फैब्रिक रखूँगी बिल्कुल सेंटर से। और ये नेट की फैब्रिक में अब मैं छोटे-छोटे से प्लीट्स बनाऊँगी और उसे पिन से सिक्योर कर लूँगी। पूरी फैब्रिक में इसी तरीके से मैं प्लीट्स बनाती जाऊँगी और उसे पिन से सिक्योर करती जाऊँगी। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने नेट के फैब्रिक को पिन की हेल्प से अपने मेन फैब्रिक में अटैच कर लिया है। अब ये जहाँ पे हमारा शोल्डर है वहाँ पे मैं सुई धागे की हेल्प से ऐसे बड़े-बड़े टाँकों की स्टिच करूँगी। ये देखिए जैसे मैं video में दिखा रही हूँ। और इसके बाद मैं इसे धागे को खींच करके यहाँ पे प्लेट्स इकट्ठा कर लूँगी और इसे अच्छे से बांध दूँगी पहले, जैसे मैं video में आपको दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से हमें पहले इसे टाइट करके बांध लेना है।
इसके बाद ये जहाँ पे हमने शोल्डर अटैच किया है बिल्कुल उसके ऊपर हम इसको रखेंगे बिल्कुल बराबर से करके और इसे सुई धागे की हेल्प से ही यहाँ पे अच्छे से टक कर लेंगे। बाद में यहाँ पे हम कुछ फ्लावर वगैरह से डेकोरेट करेंगे।
तो ये देखिए, ये मैंने इसे कर लिया है। इसके बाद हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो उसके लिए जो हमारा ये सॉटन का फैब्रिक था उससे मैंने ये पट्टी कट की है और जिसकी लंबाई मैंने 24 इंच रखी है और जिसकी चौड़ाई 5 इंच है।
अब ये फैब्रिक को मैंने इस तरीके से बीच से फोल्ड कर लिया है और अब मैं आपको निशान लगा के बता रही हूँ। जैसे जैसे मैं निशान लगा रही हूँ आपको सेम उसी तरीके से स्टिच करना है और ये जैसे जैसे ऊपर जाएगा ये हल्का हल्का सा पतला होता जाएगा और इसे ऊपर तक हम स्टिच कर लेंगे। सेम इसी तरीके से हमें दो पट्टी तैयार करनी है, तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है और अब हम इसे, ये जो यहाँ पे हमने हल्का सा ट्रायंगल में स्टिच किया है वहाँ से हम इसे कट करेंगे और अब हम इसे यहाँ से सीधी तरफ पे टर्न कर लेंगे। तो ये बहुत ही ईजिली टर्न हो जाएगा। ये देखिए कुछ इस तरीके से आप इसको टर्न करते जाइए। तो ये देखिए, ये मैंने इसे टर्न कर लिया है और सेम इसी तरीके से ये जो दूसरी वाली पट्टी है इसे भी हम टर्न कर लेंगे। तो ये हमारी दोनों बेल्ट तैयार हो गई है। अब ये जो हमारा मेन पीस है उसे लेंगे और ये जो फ्रंट की साइड है वहाँ पे मैं बेल्ट को यहाँ बिल्कुल किनारे पे रखूँगी। नीचे की साइड में जो हमारा स्कर्ट का पार्ट है उसे अटैच करने के लिए मैंने थोड़ा सा जगह छोड़ा है और इसे यहाँ पे मैंने पिन से सिक्योर कर लिया है। दोनों तरफ हम इसी तरीके से अपने बेल्ट को यहाँ पे पिन की हेल्प से पहले सिक्योर कर लेंगे। तो ये देखिए, दोनों तरफ मैंने बेल्ट को अटैच कर लिया है और बेल्ट को मैंने बीच में रखा है और ये जो हमने दुपट्टा लगाया था उसको भी बीच में रखा है। अब इसके ऊपर हम ये बैक का पीस रखेंगे बिल्कुल बराबर से और यहाँ पे हम इसकी साइड की स्टिच कर लेंगे। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने साइड की स्टिच लगा ली है और ये हमारा अपर पार्ट तैयार हो गया है। अब इसके बाद जो हमारा स्कर्ट का पार्ट है उसे हम तैयार करेंगे। तो सबसे पहले मैं ये कैन कैन तैयार कर रही हूँ। तो ये मैंने एक मीटर कैन कैन लिया है और इसे मैंने बीच से फोल्ड किया है और यहाँ से मैं इसे कट कर लूँगी। इसके बाद ये जो दोनों पीस है दोनों अभी एक दूसरे के ऊपर ही हैं और इसे मैं एक बार और फोल्ड करूँगी। जैसे मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ, एक और बार फोल्ड कर लूँगी मैं और इसे भी अब मैं बीच से कट कर लूँगी। और कट करने के बाद ये हमारे पास फोर पीस आ जाएगा। ये देखिए वन टू और थ्री एंड फोर, ये फोर पीस है। अब इन सबको हमें ज्वाइन करके एक लंबी सी स्ट्रिप तैयार करनी है। तो मैं ये एक पीस लूँगी और उसके ऊपर मैं ये जो दूसरा पीस है उसे रखूँगी और यहाँ से इसे स्टिच कर लूँगी। और इसी तरीके से चारों पीस को मुझे अटैच कर लेना है। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। इसके बाद ये हमने लाइनिंग का फैब्रिक लिया है और यहाँ पे नीचे मैंने इसे पिको करके हेम कर लिया है। और अब हम मेजरिंग टेप को इस तरीके से नीचे से रखेंगे और ऊपर टेन इंच पे हमें मार्क करना है, जैसे मैं वीडियो में आपको दिखा रही हूँ। और पूरे में इसी तरीके से टेन टेन इंच पे हमें मार्क करते जाना है एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक।
अब ये जो हमने मार्किंग की थी सेम इसके ऊपर हम अपने can can को रखेंगे और यहाँ पे हम छोटे छोटे से प्लेट्स बनाएंगे और उसे पिन से सिक्योर करते जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे सिंपल प्लेट्स भी बना सकते हैं या बॉक्स प्लेट भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे बॉक्स प्लेट बना रही हूँ और पूरे can can को इसी तरीके से प्लेट्स बना करके पूरे हमारे लाइनिंग की फैब्रिक में अटैच कर लेना है। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए पूरे लाइनिंग की फैब्रिक में मैंने can can attach कर लिया है और अब मैं इसके ऊपर पूरे में स्टिच कर लूँगी। जहाँ जहाँ हमने पिन लगाया है सेम वहाँ वहाँ हमें इसके ऊपर पूरे में स्टिच कर लेना है। इसके बाद हम इसकी साइड की स्टिचिंग करेंगे। तो इसके लिए मैं इसे बीच से इस तरीके से टर्न करूँगी और दोनों किनारों को एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से रख लूँगी। और अब हम इसकी साइड की स्टिचिंग लगाएंगे। तो पहले मैं जो इसका लाइनिंग का फैब्रिक है उसे पूरा ऊपर से नीचे तक स्टिच करूँगी। ये जो हमारा can can है उसे मैं अंदर की तरफ टर्न कर दूँगी और इसे नीचे तक स्टिच कर लूँगी। इसके बाद ये जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसे एक दूसरे के ऊपर रख करके मैं अलग से अटैच करूँगी। तो पहले मैं ये सब कर लेती हूँ। और ये जो मेरा सॉटन वाला फैब्रिक था उसे मैंने स्टिच कर लिया है। ये देखिए ये मैंने इसकी साइड की स्टिचिंग भी कर ली है और यहाँ नीचे की तरफ भी मैंने इसमें पीको कर लिया है। इसके बाद ये जो मेरा नेट वाला पीस था वो भी मैंने तैयार कर लिया है। इसकी साइड की सिलाई मैंने लगा ली है दोनों तरफ और नीचे की तरफ मैंने इसमें भी पीको कर लिया है। अब ये हमारे सारे पीस तैयार हो गए हैं। अब इसे हम अपने टॉप पार्ट में अटैच करें। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ये नेट का पीस लूँगी और इसकी सीधी साइड ऊपर की तरफ है। और इसके बाद ये जो हमारा सॉटन वाला फैब्रिक था उसे लूँगी और इसकी भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है। और जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से इसे मैं अंदर की तरफ डाल दूँगी नेट वाले फैब्रिक के अंदर। और यहाँ जो हमारी वेस्ट लाइन है वहाँ से इसे इस तरीके से बराबर कर लूँगी। इसके बाद जो हमारा ये आ, can can वाला पीस है, लाइनिंग वाला पीस है, उसे लूँगी और इसकी भी सीधी साइड ऊपर की तरफ है, can can वाली साइड ऊपर की तरफ है। और इसको भी मैं सॉटन वाला जो हमारा फैब्रिक है उसके अंदर इसे डाल दूँगी और इसे भी वेस्ट लाइन से बिल्कुल बराबर से कर लूँगी। और एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि ये जो तीनों पीस है इसकी साइड की सिलाई बिल्कुल बराबर से एक दूसरे के ऊपर आनी चाहिए। और इसी तरीके से हम पूरे वेस्ट लाइन में एक कच्ची सिलाई लगा के तीनों को अटैच कर लेंगे या पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने तीनों पीस को एक साथ स्टिच कर लिया है। अब इसके बाद मैं अपर पार्ट लूँगी और जैसे वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से आपको दोनों पार्ट को रखना है बिल्कुल वेस्ट लाइन से बराबर से। इसके बाद ये जो हमारा स्कर्ट वाला फैब्रिक है इसे हम बिल्कुल बीच से खोल लेंगे जहाँ से हमने लाइनिंग का फैब्रिक लगाया है। और इसकी वेस्ट लाइन से जो हमारे अपर पार्ट की वेस्ट लाइन है उसे बिल्कुल बराबर से कर लेंगे, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ सेम इसी तरीके से। अब इसे यहाँ पे बिल्कुल बराबर से साइड की सिलाई मिलाते हुए आप पूरे में स्टिच कर लीजिए। तो पहले मैं ये कर लेती हूँ, फिर मैं इसका फाइनल लुक आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए ये मैंने इसे वेस्ट लाइन से अटैच कर लिया है। अब इसको सीधी साइड पे टर्न कर लेंगे।
और ये हमारा फ्रॉक बन करके तैयार हो गया है। अब इसको हम डेकोरेट करेंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पे इसकी वेस्ट लाइन पे मुझे फ्लावर्स लगाने थे, पर वो अभी मिल नहीं रहा है, लॉकडाउन के चलते शॉप बंद है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे ये बो तैयार किया है, इसे अटैच कर लेंगे और यहाँ शोल्डर पे मैं बाद में फ्लावर्स लगा लूँगी। अब ये जो यहाँ पे प्लेन है, इसे डेकोरेट करने के लिए ये जो नेट वाला फैब्रिक था उसमें जो ये पत्तियाँ बनी हुई हैं उसे मैं कट कर लूँगी और इसको बहुत ही सफाई के साथ आराम आराम से हमें कट कर लेना है। और देखिए ये मैंने इसे कट कर लिया है और इसी तरीके से मैंने और भी पत्तियाँ कट कर ली हैं। अब इससे मैं यहाँ पे इसको डेकोरेट करूँगी ऐसे जैसे मैं video में दिखा रही हूँ इस तरीके से। आप अपने हिसाब से डेकोरेशन कर सकते हैं। तो मैं इसे पूरे में इसी तरीके से पहले रख लूँगी और इसको फैब्रिक ग्लू की हेल्प से या फिर सुई धागे की हेल्प से हमें स्टिच कर लेना है। तो पहले मैं ये कर ले रही हूँ। तो ये देखिए ये मैंने इसे स्टिच कर लिया है और यहाँ पे बो भी अटैच कर लिया है और ये हमारा फ्रॉक तैयार हो गया है। बैक साइड से भी मैं आपको इसको दिखाती हूँ। तो ये बैक साइड पे यहाँ पे मैंने हुक और आइज़ बना ली है और ये रिबन यहाँ पे इस तरीके से बांधने के लिए आ जाएगा, दुपट्टा इस तरीके से पीछे आएगा और ये है हमारे फ्रॉक का फाइनल लुक। और ये देखिए कितना ब्यूटीफुल सा फ्रॉक बन करके हमारा तैयार हुआ है इतनी इजी तरीके से। I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आप लाइक करेंगे तभी मुझे पता चलता है कि वीडियो आपको कैसी लगी है। और कमेंट करके भी बताइए, आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के बटन को भी ज़रूर हिट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।